Please subscribe to my YouTube channel, press on bell icon for latest update. अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप तमाम खैरियत से होंगे। तो मैं आज आपके लिए Ramzan Special Ragada की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पर मैंने वटाने लिए हुए हैं, इसको मैंने ओवरनाइट भिगो कर रखा हुआ था। ये आधा किलो के करीब है और अच्छी तरह से मैंने इसे वॉश कर लिया है। अब इसके बाद आगे का प्रोसीजर देखते हैं। इसे हमें बॉईल करना है। इसके लिए मैंने कुकर ले लिया है और उसमें मैं ये रगड़े के वटाने डाल रही हूँ। उसके बाद हम इसमें मसूर की दाल डालेंगे। थ्री टीस्पून के करीब ये मैंने मसूर की दाल लिया हुआ है। इससे ये है कि जो आपका रगड़ा है वो थोड़ा गाढ़ा हो जाता है। इसे हमें इस तरीके से मिक्स करना है। उसके बाद इसमें हम half teaspoon के करीब हल्दी पाउडर डाल देंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग salt डाल देंगे और वन टीस्पून धनिया पाउडर डाल देंगे इसमें। और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के आलू को इस तरीके से कट कर कर ले लिया है और अच्छी तरह से वॉश करके ले लिया है और इसे भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। उसके बाद इसमें दो ग्लास के करीब हम पानी डाल देंगे। पानी हमें इतना रखना है जितना ये रगड़ा जो है उसमें अच्छी तरह से हो सके और जले ना। उसके बाद इसका ढक्कन लगाकर पाँच से छः सीटी ले लेंगे हम इसकी मीडियम फ्लेम पर रखकर। अब उसके बाद मैं यहाँ पर चटनी बना रही हूँ, imli की चटनी, जो स्ट्रीट पे अक्सर आप देख सकते हैं कि जो रगड़ा पैटीज वगैरह मिलता है वहाँ पे जो बनती है चटनी बहुत फेमस है। प्लीज़ आप इसे ज़रूर ट्राई करना। इसके लिए मैंने imli भिगो कर लिया हुआ एक कटोरी के करीब और उसे मैंने इस तरीके से बारीक मिक्सर में पीस लिया है और जो छिलके थे वो हटा दिए हैं। उसके बाद एक बर्तन ले लिया है और मीडियम फ्लेम पे ये चटनी मैं इसमें डाल दूंगी जो imli हमने पीस कर ली थी। और उसके बाद मैंने वन टीस्पून के करीब गुड़ का पाउडर डाल दिया है। आपके पास अगर पाउडर ना हो तो आप अक्खे गुड़ को भी इसमें डाल सकते हैं टुकड़ा कर कर। उसके बाद मैं half teaspoon के करीब red chilli powder इसमें ऐड कर दूंगी और अच्छी तरह से मिक्स कर कर लूँगी मीडियम फ्लेम पर। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद में इस तरीके से हमारी चटनी जो है वो रेडी हो गई है। आप इसे बनाकर रमज़ान में रख भी सकते हैं। और ये रगड़ा हमारा यहाँ पर रेडी हो गया है। पाँच सीटी के बाद मैंने ढक्कन खोल दिया था। इस तरीके से रगड़ा हमारा रेडी हो गया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर हरी धनिया लिया हुआ है और प्याज लिया हुआ है बारीक चॉप करके और टमाटर लिया हुआ है। इस तरीके से प्लेटिंग करने के लिए रगड़ा मैंने प्लेट में निकाल दिया और जो चटनी बनाई हुई थी वो भी इस पर डाल दी है। और उसके बाद हरा जो धनिया है, धनिया पाउडर इसमें डाल देंगे हम हल्का सा। उसके बाद टमाटर चॉप किया हुआ डाल देंगे और प्याज डाल देंगे इसमें।
और चिली फ्लेक्स जो होती है वो भी डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और बारीक जो सेव होती है वो मैंने डाल दिया है, जो रगड़ा पेटीज पर यूज़ होती है या सेव बटाटा पूरी में यूज़ होती है। और हरा धनिया डालकर इस तरीके से गार्निश कर लिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से रगड़ा बनकर रेडी हो गया है। आप लोग भी इसे रमज़ान में बनाइए, इंशाल्लाह आप भी हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।